अब हम तीसरा देखते हैं जिसमें हमको वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है, वर्तमान प्रतिभूमि। इसमें हम देख रहे हैं जो 1950-51 में तीन दशमलव सात प्रतिशत था, वो बढ़कर 2014-15 में चार दशमलव नौ प्रतिशत हो गया है। तो ये परिवर्तन क्यों मिल रहा है? हमने जब ये वर्ग पढ़ा था तो भी देखा था कि भारत में एक सांस्कृतिक प्रचलन हो गया है, जो जमीन है, भूमि है, कृषि भूमि, उसे परती छोड़ने का। इससे क्या होता है कि भारत में जो एक कृषि वर्ष में कहीं एक फसल, कहीं दो फसल और कहीं तीन फसल ली जाती है, तो लगातार फसल उत्पादन करते रहने से उस भूमि या भूमि में जो मृदा है उसका जो उपजाऊपन है वो कम होता जाता है। और हम जानते हैं कि हमारा भारत देश या उसकी जो कृषि है, हम उसे मानसून का जुआ कहते हैं। मतलब कहीं आ, कभी मानसून बहुत अधिक बारिश कर दे रहा है, कहीं आ, बहुत कम कर रहा है। अनियमितता भी है मात्रा में भी और समय के अनुसार भी। कहीं अकाल पड़ जा रहा है तो कहीं बाढ़ की स्थिति बन रही है। तो ये सभी जो फैक्टर हैं जो भूमि के उपजाऊपन को कम कर देते हैं या लगातार फसल लेते रहने से भी जो भूमि का उपजाऊपन कम हो जाता है। और जब हम कुछ समय के लिए या एक वर्ष के लिए जब हम उस भूमि को, फसल वाली भूमि को परती छोड़ देते हैं, खाली छोड़ देते हैं, तो उस भूमि की मृदा की जो उपजाऊपन है उसमें वृद्धि होती है और फसल का उत्पादन हमें अधिक देखने को मिलता है। तो इस कारण से भी, इस प्रचलन के कारण भी हमें इस वर्तमान परती भूमि में प्रतिशत जो है वो वृद्धि का देखने को मिलता है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं जो चौथा संवर्ग है आपका, निवल बोया गया क्षेत्र या शुद्ध बोया गया क्षेत्र। इसमें भी हमें वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है, जो 1950-51 में 41.7 था, वो 2014-15 में बढ़कर 45.5% हो गया है। तो हमने बात की थी कि इसमें वृद्धि क्यों देखने को मिल रही है कि जनसंख्या का आकार लगातार बढ़ रहा है और इस जनसंख्या के बढ़ते दबाव के कारण कृषि भूमि की आवश्यकता भी बढ़ रही है कि क्योंकि लोगों को खाद्यान्न भोजन की आवश्यकता है और इस कारण से जो बंजर और व्यर्थ पड़ी हुई भूमियां हैं जहां पर कृषि कार्य नहीं किया जा सकता था पहले, वहां पर नवीन तकनीक और प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके उन सभी भूमियों को उपयोग के लायक या कृषि योग्य बनाया जा रहा है। और यही कारण है कि हमें शुद्ध बोया गया क्षेत्र में वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिलती है।
तो ये हो गई बात भूमि उपयोग के ऐसे वर्ग जिसमें वृद्धि देखने को मिल रही है। अब हम बात करते हैं भूमि उपयोग के वह वर्ग जिसमें हमें कमी का प्रतिशत जो है वो देखने को मिलता है। तो इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं बंजर और व्यर्थ भूमि। अब दो पॉइंट हैं, इसको हम साथ में देखते हैं और समझते हैं। बंजर और व्यर्थ भूमि या जो कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, ये दोनों में भी, दोनों में ही हमें कमी जो है वो देखने को मिलती है। बंजर और व्यर्थ भूमि का जो प्रतिशत था दो हजार उन्नीस सौ पचास इक्यावन में वो तेरह दशमलव चार प्रतिशत था और ये दो हज़ार चौदह पंद्रह में इसमें बहुत कमी हमको देखने को मिल रही है, ये लगभग पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत रह गया है। वहीं हम कृषि योग्य व्यर्थ भूमि की जब बात करते हैं तो देखते हैं इसका जो प्रतिशत था उन्नीस सौ पचास इक्यावन में वो लगभग आठ दशमलव शून्य प्रतिशत था और ये भी दो हज़ार चौदह पंद्रह में इसमें कमी होकर लगभग पचास प्रतिशत की इसमें हम कह सकते हैं आधी रह गई है ये, और ये फोर चार दशमलव शून्य प्रतिशत इसका दो हज़ार चौदह पंद्रह में देखने को मिलता है। तो क्या कारण है कि बंजर और व्यर्थ भूमि या कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में हमें कमी देखने को मिल रही है? भाई हम बार-बार बात कर रहे हैं कि भारत जैसे देश में जनसंख्या का आकार या जनसंख्या के बढ़ने से यहाँ की भूमि संसाधन पर लगातार जो है वो दबाव बढ़ता जा रहा है। लोगों की खाद्यान्न आवश्यकताएँ जो हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं और उनकी खाद्यान्न की आपूर्ति के लिए या भोजन की आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए जो पहले बंजर और व्यर्थ भूमि थी या हम ये कहें जो कृषि के योग्य नहीं थी, व्यर्थ भूमि ऐसी ही पड़ी हुई थी, उस पे क्या किया जा रहा है कि नवीन तकनीक का प्रयोग करके, उन्नत बीजों का, खाद का प्रयोग करके, उर्वरकों के प्रयोग के द्वारा ये जितनी भी व्यर्थ पड़ी भूमियां हैं उनको कृषि के योग्य बनाया जा रहा है। इसमें नई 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 जो तकनीकें हैं उन्हें एडॉप्ट किया जा रहा है, तो ये कृषि के योग्य बन जा रही हैं और उसके बाद फिर इनमें खाद्यान्न का जो उत्पादन है वो किया जाता है। तो इस कारण से हमें बंजर और व्यर्थ भूमि या कृषि योग्य जो व्यर्थ भूमि है इसमें इन दोनों ही वर्गों में हमें कमी का प्रतिशत देखने को मिलता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं जो आपका नेक्स्ट है विविध तरु फसलों या उपवनों के अंतर्गत क्षेत्रफल। तो इसमें हम क्या देखते हैं, उन्नीस सौ पचास इक्यावन में इनका जो प्रतिशत था वो छः दशमलव नौ प्रतिशत था और ये 2014-15 में इसमें इतनी कमी हो गई कि ये मात्र एक दशमलव शून्य प्रतिशत रह गया है। तो इसमें इतनी कमी देखने को क्यों मिल रही है? इसमें भी वही कारण है कि जो जनसंख्या का बढ़ता दबाव है, इस कारण से अब लोग बाग बोल रहे हैं भाई कि जाने दो कोई गार्डन, उद्यान या कौन देख रहा है वनस्पति आवरण को कि कितना होना चाहिए, कितना है। हमें तो यहाँ पर बड़े बड़े उद्योग स्थापित करने हैं नगरीकरण को बढ़ाना है, अपनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ स्थापित करनी है है ना, या बहुमंजिला इमारतें हमें बनानी है। और ये जो तरु फ़सलों, फलदार वृक्षों के लिए या उद्यानों के लिए जो भूमि रखी गई है, अब उनका भी उपयोग करके हम ये देखते हैं, अपने शहर के भी हम चारों तरफ़ देखेंगे तो आपको बहुमंजिला इमारतें या फैक्ट्री से, उद्योगों से निकलते हुए जो काले धुएँ हैं वो नज़र आते हैं, क्योंकि अब इनका प्रतिशत बहुत कम रह गया है और इस भूमि का भी हम उपयोग करके यहाँ पर चाहे आवास के रूप में हम उसका उपयोग करें या फैक्ट्रियों को स्थापित करने के लिए हम उपयोग करें, लेकिन इन भूमियों पर हम अपना कब्जा जो है वो लगातार जमाते जा रहे हैं। तो इसमें भी हमें कमी देखने को मिलती है ना, हमें जो फलदार वृक्ष हैं या उद्यान हैं इनका प्रतिशत भी लगातार अब कम होता जा रहा है। अब हम फिर नेक्स्ट देखते हैं पुरातन परती भूमि। इसमें हम देख रहे हैं 1950-51 में 6.1 प्रतिशत था इसका रिपोर्टिंग क्षेत्र का जो प्रतिशत था, 2014-15 में 3.5 प्रतिशत हो गया है। ये भी घटकर लगभग जो है आधी रह गई है। तो पुरातन परती भूमि भी इसीलिए यहाँ पर इसका, इसको यूटिलाइज कर लिया जा रहा है कि वही फिर से वही बात आ रही है कि जनसंख्या का जो दबाव है वो बढ़ता जा रहा है और जो यहाँ पर कृषि कार्य या उत्पादन लोगों को अधिक नहीं मिलता था इसलिए वो उसे परती छोड़ दे रहे थे। तो अब यहाँ पर तकनीक के प्रभाव से प्रौद्योगिकी को अपनाकर या हम उसमें उर्वरक, खाद या बीज जो है उन्नत बीज, इन सभी के प्रयोग के द्वारा हम यहाँ पर इसे कृषि कार्य के अनुकूल बना ले रहे हैं और इसमें कृषि का कार्य किया जा रहा है लोगों की खाद्यान्न आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। तो इस कारण से हमें इस पुरातन परती भूमि में भी कमी देखने को मिलती है। अब आ, हमने जो स्थायी चारागाह की बात की थी, स्थायी चारागाह वाली जो भूमि है इसमें भी आ, हम वृद्धि का प्रतिशत देखे थे और कारण ये है कि जो वर्तमान समय है, हम यहाँ पर देखते हैं शासन ने एक सामाजिक वानिकी कार्यक्रम चलाया था जिसमें वो क्या करते थे, जो गांव के भूमिहीन कृषक हैं या जो मजदूर वर्ग के लोग हैं, उसमें एक प्रकार से वो लीज पर वो जो भूमि है वो दे दी जाती थी। लीज पर तो नहीं, लेकिन उसी प्रकार से कि भाई ये भूमि दी जा रही है, वो सामुदायिक उपयोग की होती थी। वहाँ पर जाइए आप, चारागाह विकसित कीजिए या वन वन का विकास कीजिए, है ना। तो और आ, क्या होता था, जैसे चारागाह विकसित कर लिए तो भूमिहीन जो वहाँ पर कृषक है या मजदूर वर्ग है जिनके पास कोई भूमि नहीं है, आय का कोई आ, साधन नहीं है, तो वो क्या करते हैं, वहाँ पर उन्होंने चारागाह विकसित कर लिया, घास भूमियाँ जो है वो विकसित कर लिया, वन का जो आवरण है वो विकसित कर लिया और वहाँ पर वो अपनी पशुओं को चराकर कि अपने जीवन यापन के लिए उनकी आय का वो एक प्रमुख सोर्स थी। इसी प्रकार हम ग्रामीण महिलाओं की भी बात करेंगे तो महिलाओं की एक जिम्मेदारी होती है कि पशुओं के लिए चारा इकट्ठा करना या ईंधन के लिए लकड़ियाँ इकट्ठी करना। तो अगर गांव में ये स्थायी चारागाह वाली भूमि नहीं होती थी तो उन्हें बहुत दूर तक जाकर चारा या ईंधन के लिए लकड़ी जो है वो इकट्ठी करनी पड़ती थी। लेकिन ये भूमि में विकास होने से या वृद्धि होने से अब उन महिलाओं को बहुत अधिक दूरी तय नहीं करनी पड़ती और गांव के क्षेत्र के अंदर ही उन्हें अपने पशुओं के लिए चारा या ईंधन के लिए जो लकड़ी है वो मिल जाती है। और इसका दूसरा फ़ायदा ये होता था कि उससे जो आय प्राप्त हो रही है, हमने जो बात की सामाजिक वानिकी कार्यक्रम जो एक शासन ने चलाया था, तो वृक्षारोपण से संबंधित कार्य या चारागाह विकसित करने से संबंधित जो कार्य वहाँ पर किए जाते थे और उससे जो आय होती थी, तो शासन का ये था भाई कि आप ही उसमें परिश्रम कीजिए और उससे जो होने वाली आय है वो भी आपकी ही है, उनके लाभ के लिए ही उसे उपयोग किया जाता था। तो ये एक बहुत सफल कार्यक्रम भी रहा और इस वजह से स्थायी चारागाह भूमि जो है उसमें हमें विकास देखने को मिला या वृद्धि की जो प्रवृत्ति है वो देखने को मिली। और दूसरा एक और फैक्टर है, एक हम हमें पता है मनरेगा जो कार्यक्रम चलाया जाता है, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी जो योजना है, इसके तहत भी इस भूमि का जो विकास है वो किया गया और वो गांव के लोगों के ही द्वारा, उनके द्वारा ही परिश्रम करा के उन उन्हें रोजगार उपलब्ध कराया गया और इस प्रकार की भूमि को जो है वो अधिक विकसित किया गया। तो स्थायी चारागाह भूमि में वृद्धि का प्रतिशत हमें इन्हीं कारणों से देखने को मिलता है।
हम अपने भारत में भूमि उपयोग में परिवर्तन में वृद्धि और कमी वाले संवर्गों को हमने देखा कि आ, कमी क्यों हो रही है और वृद्धि क्यों देखने को मिल रही है। अगर हम भारत में अपने समस्त कृषि जो कृषि भूमि संसाधन की यदि बात करें तो कृषि भूमि संसाधन का अनुमान हम आ, कैसे लगाएँगे, जिसमें जितनी भी परती भूमि है, है ना, और जो निवल बोया गया क्षेत्र, इन सभी को मिलाकर, या हम ये कहें कि इन चारों संवर्गों को मिलाकर हम यहाँ पर कृषि भूमि संसाधन का अनुमान जो है वो लगा सकते हैं। और हम ये देखते हैं कि भारत में हमने देखा कि कृषि योग्य जो व्यर्थ भूमि है, है ना, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में प्रति उसका जो प्रतिशत है उसमें कमी देखने को मिल रही है, लेकिन इसमें आ, कमी के बावजूद हम ये देख रहे हैं कि आ, कृषि योग्य भूमि आ, में भी या कृषि योग्य भूमि वाले संवर्ग में भी हमें कमी देखने को मिलती है। तो ये क्यों? एक इस तालिका के माध्यम से आप आ, समझ पा रहे होंगे कि जो हमारा आ, सकल कृषि भूमि संसाधन की यदि हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम इसमें कृषि योग्य व्यर्थ भूमि या जो बंजर भूमि की बात करते हैं, कृषि की योग्य तो है लेकिन वर्तमान में वहाँ कृषि कार्य नहीं किया जा रहा है, इस संवर्ग को हम शामिल कर रहे हैं। उसके साथ ही पुरातन परती भूमि, वर्तमान परती भूमि और निवल बोया गया क्षेत्र, ये जो चारों संवर्ग हैं ये इससे हम अपने भारत में सकल कृषि भूमि संसाधन का जो अनुमान है या सकल कृषि भूमि का अनुमान लगा रहे हैं। और इसमें हम क्या देख रहे हैं कि कमी का प्रतिशत हमें देखने को मिलता है, जो 1950-51 में आपका 59.5% था, वो 2014-15 में घटकर 58.6% हो गया है। तो हम ये देख रहे हैं कि हमारे पास जो सकल कृषि भूमि संसाधन है, हम बंजर और व्यर्थ पड़ी भूमियों को भी तो कृषि के योग्य बना रहे हैं, लेकिन जनसंख्या का जो दबाव है वो बढ़ता जा रहा है और हमारा क्षेत्रफल जो है वो सीमित है, क्षेत्रफल में तो कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही है। तो हमारा जो शुद्ध बोया गया क्षेत्र है इसमें हम बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं कर सकते। तो इसमें हम क्या देखते हैं कि खाद्यान्न की आवश्यकता को तो पूर्ति करनी ही है हमें लोगों की, तो इसमें हम सिर्फ एक ही तरीका अपनाकर जो है अपने उत्पादन में या उत्पादन की गुणवत्ता में वृद्धि कर सकते हैं, वो है आपका भूमि बचत प्रौद्योगिकी।
भूमि बचत प्रौद्योगिकी के माध्यम से ही हम अपने उत्पादन की क्षमता को बढ़ा सकते हैं। और इसमें भी हम दो तरीके अपनाएँगे भूमि बचत प्रौद्योगिकी में। तो पहला है, या तो हम जो खाद है, उर्वरक हैं या कीटनाशक बीजों का, उन्नत बीजों का प्रयोग करके हम उत्पादन को बढ़ाएँ या उत्पादकता उत्पादकता को बढ़ाएँ, जो हमारा प्रति इकाई क्षेत्रफल है उसमें जो फसल ली जा रही है उसके उत्पादन को बढ़ाएँ। तो भूमि बचत प्रौद्योगिकी के अंतर्गत या तो हमारा एक तरीका ये हो सकता है, या फिर हम गहन कृषि को, एग्रीकल्चर इंटेंसिटी को बढ़ाकर अपने उत्पादन में वृद्धि कर सकते हैं। तो गहन कृषि क्या होती है? गहन कृषि का तात्पर्य होता है एक वर्ष में जो एक खेत में एक वर्ष में कितनी फसल ली जाती है, इसे हम कृषि गहनता या गहन कृषि कहते हैं। और इसे भी अपनाकर हम उत्पादन में, कृषि उत्पादन में वृद्धि कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि कृषि गहनता को अपनाना एक ज़्यादा सही तरीका होगा, क्योंकि कृषि गहनता को अपनाने के दो लाभ या दो फायदे होते हैं। एक तो हम उत, हमारा क्षेत्रफल, खेत का क्षेत्रफल तो उतना ही है, सीमित है, तो उसमें हम एक से अधिक फसल ले रहे हैं और एक से अधिक फसल लेने से क्या होगा कि भारत जैसे देश में भूमि की तो कमी है, भूमि संसाधन कम है, लेकिन श्रम की बहुत अधिक अधिकता है। तो विशेषकर ग्रामीण क्षेत्र में हम देखेंगे कि इस कृषि गहनता को अपनाकर हम ग्रामीण क्षेत्र के लोगों में जो बेरोजगारी है या रोजगार की जो कमी है उसे हम पूरा कर सकते हैं। क्योंकि हम अधिकतर देखते हैं कि छः महीने जो कृषि कार्य हो रहा है और बाकी जो जब फसलें नहीं ली जाती हैं तो लोग उस समय पर बेरोजगार हो जाते हैं। तो इससे ये फ़ायदा होगा कि जब हम कृषि गहनता को अपनाएँगे, हर क्षेत्र में अपनाने की इसको कोशिश करेंगे, तो ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग हैं, मजदूर वर्ग जो है, विशेषकर भूमिहीन कृषक हैं, उन्हें रोजगार की प्राप्ति होगी। तो इसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है और हमें कृषि गहनता को अपनाकर ही जो उत्पादन है उसमें वृद्धि करनी चाहिए। कृषि गहनता को निकालने का एक फार्मूला होता है, सूत्र है आपका सकल बोया गया क्षेत्र बटे निवल बोया गया क्षेत्र, और इसे हम 100 से गुणा कर दें तो हमें कृषि गहनता का जो प्रतिशत है वो निकल कर आ जाएगा। इसे एक उदाहरण से हम समझ सकते हैं। मान लो एक किसान के पास 10 हेक्टेयर खेत है। अब 10 हेक्टेयर खेत क्या हुआ कि वहां पर वो फसल लेता है और काटता है, तो ये तो उसका शुद्ध बोया गया क्षेत्र या निवल बोया गया क्षेत्र हो गया 10 हेक्टेयर।
अब आ, अगर उसने उस 10 हेक्टेयर क्षेत्र फल का जो उसका खेत है उसमें खरीफ की फसल ली, चावल उसने बुआई की और उसके बाद जो रबी का सीज़न आता है तो उसने क्या किया कि लगभग छः हेक्टेयर क्षेत्रफल में या छः हेक्टेयर के खेत का जो क्षेत्रफल है वहाँ पर उसने गेहूँ का उत्पादन कर लिया, या हम ये कहें कि गेहूँ की फसल ले ली। और उसके बाद जो जायद की जो फसल है तो उसने लगभग दो हेक्टेयर में जायद की फसल ले ली। तो इसमें शुद्ध बोया गया क्षेत्र उसका क्या हुआ कि उसके खेत का आकार तो निश्चित है, या हम ये कहें कि फिक्स है, जो 10 हेक्टेयर जो है वो उसका आ, खेत का आकार है, ये उसका निवल बोया गया क्षेत्र हो गया। लेकिन हम जो सकल बोया गया क्षेत्र बोल रहे हैं तो 10 हेक्टेयर में उसने पहले चावल की फसल ली, फिर 6 हेक्टेयर में उसने गेहूं की फसल ली, तो 10 और 6 16 हो गए। और उसके बाद दो हेक्टेयर में मान लो उसने कोई जायद की फसल ली, कोई सब्जियां उगा ली दो हेक्टेयर क्षेत्रफल में, तो 10 6 16 और 2 18, तो उसका जो सकल बोया गया क्षेत्रफल है वो आपका 18 हेक्टेयर हो गया। जबकि उसके खेत का जो आकार था वो निश्चित था, जो आपका निवल बोया गया क्षेत्र हम उस 10 हेक्टेयर को कहेंगे। तो सकल बोया गया क्षेत्र हमने देखा 10 सकल बोया गया क्षेत्रफल आपका हो गया 18 हेक्टेयर और बटे 10 हेक्टेयर निवल बोया गया क्षेत्र हो गया, और उसे हम 100 से भाग दे दें तो वो आपका कृषि गहनता का प्रतिशत निकल आएगा। कृषि गहनता का प्रतिशत यदि 100 आता है तो हम ये मान के चलते हैं कि बहुत ज़्यादा उसमें इंटेंसिटी देखने को नहीं मिल रही है, बराबर है। लेकिन जितना वो 100 से ऊपर होता जाएगा तो हम ये कह रहे हैं कि उस खेत में उतनी ज़्यादा फसलें ली जा रही हैं, फसलों की गहनता मतलब ज़्यादा से ज़्यादा फसलें ली जा रही हैं और उत्पादन लिया जा रहा है। तो ये हो गई कृषि गहनता की बात। अब हम देखते हैं कि जो भूमि उपयोग किया जाता है ना, तो भूमि संसाधन है उसमें स्वामित्व के आधार पर उसका वर्गीकरण करेंगे तो हम देखते हैं कि दो वर्गीकरण किया जाता है। एक जो भूमि संसाधन होती है या भूमि जो होती है वो निजी स्वामित्व की होती है और दूसरी जो है वो साझा संपत्ति होती है। तो निजी स्वामित्व में किसी व्यक्ति विशेष का अधिकार होता है, कोई व्यक्ति ही उसका उपयोग किया जा सकता है, एक व्यक्ति या व्यक्तियों का जो समूह होता है वो। लेकिन जो साझा संपत्ति होती है, साझा संपत्ति में ये एक तो सामुदायिक उपयोग के लिए, समाज के उपयोग के लिए होती है और दूसरा इसमें शासन का, राज्य का या ग्राम पंचायत का जो अधिकार है या स्वामित्व इस पर होता है।
निजी स्वामित्व वाली जो भूमि होती है या ज़मीन होती है, वो लोग जिनकी वो ज़मीन है, जिनका स्वामित्व है वहाँ पर, वो अपने अनुसार उसका उपयोग करेंगे। लेकिन जो साझा संपत्ति होती है, हमने एक उदाहरण दे दूं मैं, हमने बात की थी जब हमने नौ वर्ग देखा था, तो जो स्थायी चारागाह भूमि, हमने कहा था कि ग्राम पंचायत में इसे साझा संपत्ति के नाम से भी जाना जाता है। तो जो साझा संपत्ति होती है, अभी हम फिर कह रहे हैं कि ये चूंकि सामुदायिक उपयोग के लिए, समाज के उपयोग के लिए होती है, पूरे गांव के उपयोग के लिए होती है, तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, पशुओं के लिए चारा उत्पन्न किया जाता है या ईंधन के लिए लकड़ी या किसी भी प्रकार के जो वन उत्पाद हैं, चाहे फल की हम बात कर ले, रेशे हो गए, औषधियाँ हो गई अलग-अलग प्रकार की, ये सभी जो है वहाँ पर उत्पादन किए जाते हैं या इनका उत्पादन वहाँ पर होता है। और इससे क्या होता है, हम पहले भी बात किए हैं, जो गांव के भूमिहीन कृषक होते हैं, जिनके पास बिल्कुल भी भूमि नहीं है या कृषक के मजदूर वर्ग के रूप में वो कार्य करते हैं, तो इनके लिए ये उनके आय का एक अच्छा साधन हो जाता है कि यहाँ पर ये अपने पशुओं को चरा कर या वन औषधियाँ या हम ये कहें वन उत्पाद प्राप्त करके उन, उन्हें बेच कर ये अपनी आय जो है वो कमा सकते हैं। साथ ही ग्रामीण महिलाओं के लिए बहुत लाभप्रद होती है कि यहाँ पर से ही वो अपने ईंधन के लिए लकड़ी या पशुओं के लिए चारा इकट्ठी कर सकते हैं। अब हम जो साझा संपत्ति संसाधन होता है, इसे हम सामुदायिक प्राकृतिक संसाधन के नाम से भी जानते हैं। और जैसा हमने बात किया कि इसके उपयोग पर सभी का अधिकार होता है, चूँकि ये समाज या सामुदायिक उपयोग के लिए होती है, तो इससे जो उत्पादन किया जाता है और जो आय होती है उसे पूरे समाज के उपयोग के लिए या हम ये कहें कि उनके फ़ायदे के लिए ये जो चीज़ है वो उपयोग की जाती है या उस आय का उपयोग जो है वहाँ पर किया जाता है। और ये जो सामुदायिक हम कह सकते हैं प्राकृतिक संसाधन जो होता है, जिसे हम साझा संपत्ति संसाधन भी कहते हैं, हाँ, इनके अलग-अलग उपयोग की हमने बात की कि चाहे वो सामुदायिक रूप से वहाँ पर वन जो है वो विकसित किए किए जाएं या चारागाह विकसित किए जाएं या कोई जलीय क्षेत्र विकसित किया जा सकता है। और ये जो भी क्षेत्र यहाँ पर विकसित किए जाएंगे उन पर सामुदायिक अधिकार होगा और इसके प्रबंधन का भी जो अधिकार है वो सामुदायिक रूप से जो इनके इनका उपयोग कर रहे हैं उन्हें प्रदान कर दिया जाता है कि भाई आप ही इनकी देखरेख करेंगे और यहाँ पर जो भी उत्पाद होंगे या जो भी इससे आय प्राप्त होगी वो आप लोगों के ही बीच में उपयोग की जाएगी।
तो ये हो गया साझा संपत्ति संसाधन। अब हम ये देखते हैं जो भारत में भूमि उपयोग है या भूमि संसाधन की जो हम बात कर रहे हैं, तो इसके कारण क्या है कि यहाँ पर या भूमि संसाधन का इतना अधिक महत्व क्यों है, चाहे वो कृषकों के लिए हो या हम भारत में ही चूंकि एक कृषि प्रधान देश है तो यहाँ पर भूमि संसाधन का क्या महत्व है। तो हम देखते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण तो ये है कि कृषि जो है वो पूरी तरह से भूमि पर आधारित है। अगर हम प्राथमिक क्रियाओं की बात करेंगे तो द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं की अपेक्षा जो प्राथमिक क्रियाएं हैं या हम कृषि की ही बात कर रहे हैं तो वो पूरी तरह से भूमि की क्वालिटी पर वो डिपेंड होती है, भूमि से वो प्रभावित होती है कि वहाँ पर उपजाऊपन कैसा है, किस प्रकार की भूमि है, उस आधार पर उस भूमि में कृषि का उत्पादन जो है वो होगा। और बाकी द्वितीयक और तृतीयक क्रियाओं पर भूमि का उतना अधिक प्रभाव नहीं पड़ता। इसीलिए भूमि का कृषि के लिए सबसे अधिक महत्व है। और हम ग्रामीण क्षेत्रों में चले जाएं तो ग्रामीण क्षेत्रों में हम ये देखते हैं कि यहाँ पर लोगों के पास जो ज़मीन होती है या किसी के पास भी उस ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों के पास ज़मीन का होना या नहीं होना वहाँ पर अमीरी और गरीबी का सूचक होता है। मान लो किसी के पास बहुत अधिक ज़मीन है तो हम कहते हैं कि भाई वो वहाँ का माल गुजार है स्थानीय भाषा में, या हम ये कहते हैं कि बहुत मालदार आदमी है। और किसी के पास बिल्कुल भी भूमि नहीं है तो हम उसे निम्न श्रेणी का या गरीबी का सूचक मानते हैं। दूसरा महत्व हम देखते हैं कि जो भूमि की गुणवत्ता है, जैसा कृषि के उत्पादन को वो बहुत अधिक प्रभावित करती है, जबकि चाहे वो सड़कें अगर बनानी हो या आवास का निर्माण करना हो या किसी भी प्रकार के उद्योग का वहाँ पर विकास करना हो, तो इन सभी में या हम दूसरे शब्दों में कहें कि द्वितीयक और तृतीयक कार्यों में भूमि की जो गुणवत्ता है कि वो उपजाऊ है या नहीं है, बंजर है या उपजाऊ जमीन है, इन सभी का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेकिन कृषि पर वहाँ पर की भूमि की गुणवत्ता का, उसका समतल होना, उसका उपजाऊपन होना कृषि को बहुत अधिक प्रभावित करता है। साथ ही हम इसका तीसरा महत्व देखते हैं। हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करेंगे तो ग्रामीण क्षेत्रों में भूस्वामित्व जो है वहाँ पर आर्थिक संपन्नता का और सामाजिक समृद्धि का सूचक भी माना जाता है। और साथ ही साथ हम ये देखते हैं किसी भी प्रकार की जो अकाल की परिस्थिति हो गई या कोई आपदा की परिस्थिति आती, कोई भी किसी भी प्रकार की जो आपदा है, तो हम यहाँ पर जो भूमि है उसे सुरक्षा के रूप में, है ना, निजी संपत्ति सुरक्षा के रूप में यहाँ पर देखते हैं, या हमें वो भावना होती है कि इतनी ज़मीन है हमारे पास तो वो हमें एक संपत्ति से संबंधित सुरक्षा जो है प्रदान करती है। तो ये हो गए भूमि उपयोग, मतलब कृषि के लिए या भारत के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं या भारत में भूमि संसाधन का क्या महत्व है। और बच्चों, इसमें जो हमने आज भूमि संसाधन के विषय में जितनी भी बातें की, चाहे हमने उसका वर्गीकरण देखा, साझा संपत्ति संसाधन के बारे में बात की, भूमि उपयोग में कमी वाले संवर्ग देखे और वृद्धि वाले संवर्ग देखे, तो इसे आपको छोटे प्रश्नों के हिसाब से और बड़े प्रश्नों के हिसाब से भी तैयार करना है। विशेषकर जो हमने भूमि उपयोग, भूमि उपयोग के जो नौ वर्गीकरण देखे हैं, उसमें आपको अगर प्रतिशत याद नहीं भी रहता है तो निवल बोया गया क्षेत्र का जो प्रतिशत है वो तो आपको याद होना ही चाहिए, और साथ ही साथ आपको वो जो हर संवर्ग है आ, उसको एक परिभाषा के रूप में या वो क्या होता है, किसे कहते हैं, ये आपको पता होना ही चाहिए। साथ ही आप एक छोटे प्रश्न के रूप में इसे देख सकते हैं, साझा संपत्ति संसाधन क्या है और इसका क्या महत्व है। हमने कृषि गहनता की बात की थी, तो दो नंबर के प्रश्न में आपको कृषि गहनता का सूत्र और कृषि गहनता क्या है, उसका महत्व क्या है, ये पूछा जा सकता है। तो बोर्ड परीक्षा के हिसाब से आपको भूमि संसाधन के इस टॉपिक को ऐसे भी तैयार करना है।